मेरा देश, मेरा मान, मेरा राश्ट्री यद्वज, तिरंगा इसे देखकर दिल में राश्ट्र के प्रती भावनाय जादरित हो जाती है पूरी दुनिया में, खासकर पश्चिमी देशों में लोग अपने नैशनल फ्लैग को अपने धर में पूरी आजादी से लगाते हैं लेकिन कुछ साल पहले तक हमारा तिरंगा हमारे दिलों में तो बस्ता धा, लेकिन धर में नहीं साल 2022 में जब आजादी के 75 साल पूरे हुए तब प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी ने तिरंगे को हर घर तक पहुंचाने की एक पहल की एक स्पेक्शल मूवमेंट हर घर तिरंगा का अयुजन किया जा रहा इस मूवमेंट का हिस्सा बनकर 13 से 15 अगस तर आप अपने घर पर तिरंगा जरूर फ़हराये ने या उसे अपने घर पर लगाए जिसके बाद लोगों ने तिरंगे को अपने धर, अपने ऑफिस, अपनी गाड़ ही और हर जगें लगाकर इसे एक जन जागरन बना दिया ये तिरंगा सिर्फ अपने आप में तीन रंग नहीं है, इसे देखकर हमें याद आती है, उन बलिदानों की जिनकी वजह से आज हम आजाद भारत में सांस ले रहे हैं ये प्रतीक है, शांती का, खुशहाली का और ये हमें प्रेरणा देता है, आगे बढ़ने की और भारत को एक विक्सित राष्ट्र बनाने की अब हर साल, हर धर तिरंगा, एक तियोहार, एक उत्सव के रूप में हम सब मना रहे हैं और ये तिरंगा, देश, प्रेम की भावना को हमारे अंदर जगा रहा है और हर भारत वासी के दिल में एक उर्जा का संचार कर रहा है